दोस्तों नमस्कार। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को बहुत ही बड़ा झटका लगा है और इस झटके के साथ ही अब अनिल देशमुख के बचने के जो सारे दरवाजे थे दोस्तों, वो पूरी तरीके से बंद हो चुके हैं। यानी कि दोस्तों अब अनिल देशमुख बहुत ही जल्द सलाखों के पीछे जाएंगे। दरअसल बॉम्बे हाईकोर्ट ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की एक याचिका को खारिज कर दिया है। इस याचिका में देशमुख ने भ्रष्टाचार के एक मामले में सीबीआई की ओर से अपने खिलाफ दर्ज एफआईआर को खारिज करने की मांग की थी। इसके साथ ही अदालत ने राज्य सरकार की उस याचिका को भी खारिज कर दिया है जिसमें देशमुख के खिलाफ सीबीआई की एफआईआर के कुछ अंशों को चुनौती दी गई थी और कहा गया था कि उन दो पैराग्राफ्स को हटा दिया जाए। बॉम्बे हाईकोर्ट ने सीधे तौर पर सरकार की याचिका को भी सिरे से खारिज कर दिया है। इससे पहले 19 जुलाई को देशमुख ने कहा था कि मैं इस याचिका पर हाईकोर्ट का फैसला आने के बाद ही ईडी के सामने अपना बयान दर्ज कराने के लिए जो है पेश होऊंगा। उल्लेखनीय है कि देशमुख इससे पहले मामले में पूछताछ के लिए ईडी की ओर से समन जारी किए जाने के बावजूद उनके जो है समक्ष पेश नहीं हो रहे थे और बार-बार इस बात का हवाला दे रहे थे कि उन्होंने पिटीशन फाइल कर रखी है, उस पर पहले फैसला आने दीजिए, उसके बाद ही वो ईडी के सामने पेश होंगे। तो अब हाईकोर्ट की तरफ से उन्हें झटका लग चुका है। अब जब अदालत ने अपना फैसला सुना दिया है तो उम्मीद की जा रही है कि ईडी जल्द ही देशमुख से पूछताछ करेगी। इससे पहले उन्होंने अनिल देशमुख के नागपुर स्थित आवासों पर छापेमारी की थी। ईडी ने अदालत के आदेश पर दर्ज किए गए मामले व सीबीआई की प्रारंभिक जांच के बाद देशमुख व अन्य के खिलाफ मामला दर्ज किया था। न्यायालय ने सीबीआई को मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह द्वारा देशमुख के खिलाफ लगाए गए रिश्वत के आरोपों की जांच करने के लिए कहा था और देशमुख ने आरोप कर दिया था। 16 जुलाई को एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने बताया था कि अनिल देशमुख और उनके परिवार के खिलाफ जबरन वसूली सह घूसखोरी मामले से जुड़ी धन शोधन की जांच के संबंध में उसने चार दशमलव दो जीरो करोड़ रुपए मूल्य की संपत्ति जो है कुर्क की थी। धन शोधन निरोधक अधिनियम यानी कि पीएमएलए के तहत मुंबई के वर्ली में एक दशमलव पांच चार करोड़ रुपए मूल्य के एक फ्लैट और रायगढ़ जिले के धुतुम गांव में दो दशमलव छह सात करोड़ रुपए के 25 भूखंडों को कुर्क करने की शुरुआती जो है आदेश जारी कर दिए गए। तो दोस्तों इस मामले में एक बहुत ही बड़ा डेवलपमेंट निकलकर सामने आ रहा है कि बॉम्बे हाईकोर्ट ने अनिल देशमुख की उस याचिका को खारिज कर दिया है जिसमें उन्होंने बॉम्बे हाईकोर्ट से यह अपील की थी कि जो सीबीआई ने उनके अगेंस्ट में एफआईआर दर्ज की है उसे क्वैश कर दिया जाए, यानी कि रद्द कर दिया जाए। इसके साथ ही जो महाराष्ट्र की महाविकास अघाड़ी सरकार की तरफ से भी एक याचिका दायर की गई थी, उस याचिका में जो दरअसल अनिल देशमुख के अगेंस्ट में एफआईआर दर्ज की गई है उसमें दो पैराग्राफ्स को हटाने की अपील की गई थी महाराष्ट्र सरकार की तरफ से, तो उसे भी अब बॉम्बे हाईकोर्ट ने सिरे से खारिज कर दिया है। तो अब इसे लेकर जो है अब अनिल देशमुख की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ने वाली हैं, क्योंकि अनिल देशमुख लगातार इस बात पर अड़े हुए थे कि वो ईडी के सामने तभी पेश होंगे जब कोर्ट की तरफ से उनकी पिटीशन पर जो है फैसला आ जाएगा। तो बॉम्बे हाईकोर्ट की तरफ से देशमुख को झटका लग चुका है। अब बहुत ही जल्द उन्हें ईडी के दफ्तर में जो है पेश होना होगा और उसके बाद में वो कहां पर जाने वाले हैं आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं।
बहरहाल जो अनिल देशमुख को तगड़ा झटका लगा है बॉम्बे हाईकोर्ट से, इसे लेकर आप लोगों की जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में, दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।